नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम Pragya Sharma है और आज यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं anatomy of flowering plants chapter के Previous Year Questions। तो ये चैप्टर काफ़ी बच्चों को नापसंद होता है, काफ़ी बच्चों को बेकार लगता है, लेकिन जब आप Previous Year Questions करोगे तो आपको पता लगेगा कि मेन मेन कॉन्सेप्ट्स कौन से हैं जिसमें से ज़्यादातर सवाल आने वाले हैं, तो उन्हीं पे फोकस करो। और PYQs करने से हमें ये भी पता लग जाएगा कि कौन से टॉपिक में हम ढीले हैं और कौन से में हमारा काम चल जाएगा। तो चलो अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक बात याद दिला दूं, अगर आप अपने आनंद सर की उम्मीद टीम के साथ मिलकर बढ़िया तरीके से अपने NEET की तैयारी करना चाहते हो तो उसके लिए क्रैश कोर्स लॉन्च हो चुका है, जिसमें आप एनरोल कर सकते हो कोड आनंद यूज़ करके, यानी ANAND। इसके अलावा अगर आपको अपनी पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी डाउट है, चाहे वो स्टडी मटेरियल के बारे में हो, नोट्स के बारे में हो, क्लासेस के बारे में हो या मॉक टेस्ट के बारे में, आप हमारे साथ हमारे टेलीग्राम पर और हमारी वेबसाइट पर भी जुड़े रह सकते हैं। तो चलो भाई देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चंस हमारे anatomy of flowering plants chapter से आते हैं। पहला क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि जिम्नोस्पर्म के फ्लोएम में क्या नहीं होता। तो अब जाइलम और फ्लोएम हमारे वैस्कुलर टिश्यूज हैं, लेकिन मॉर्फोलॉजी में जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म थोड़े अलग होते हैं। तो अगर हम फ्लोएम को देखें, ये एक कॉम्प्लेक्स टिश्यू है जिसमें Flowering Plants के केस में तो चार अलग-अलग तरह के सेल्स होंगे, लेकिन अगर हम जिम्नोस्पर्म्स की बात करते हैं तो यहाँ पर सीव ट्यूब सेल्स और कंपेनियन सेल्स के बजाय सीव सेल्स और एल्ब्यूमिनस सेल्स की हल-, मदद से, अ, शुगर्स की ट्रांसलोकेशन होती है। तो हमारे जिम्नोस्पर्म में फ्लोएम के पास क्या नहीं होगा? सीव ट्यूब और कंपेनियन सेल नहीं होंगे, एल्ब्यूमिनस सेल और सीव सेल से ये काम चलाता है। तो यहाँ पर अपना करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो गया। चलो भाई, फिर कह रहा है कि ग्रेजिंग की वजह से जो ग्रोइंग ग्रास डैमेज हो जाती है उसकी रीजनरेशन कौन करता है? तो ग्रासेस में ब्राउजिंग एनिमल्स की वजह से जो डैमेज हो जाता है उसे रिपेयर करने के लिए एक स्पेशल टाइप की प्राइमरी मेरिस्टेम होती है जिसे इंटरकैलरी मेरिस्टेम कहा जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी अपना करेक्ट आंसर हो गया। चलो भाई, फिर पूछ रहे हैं कि ट्रैकेड दूसरे ट्रैकरी एलिमेंट से किस चीज़ में डिफरेंट है। तो अगर हम ट्रैकेड्स और वेसल्स को कंपेयर करें, हमारे Flowering Plants में तो ये दोनों ही वाटर के ट्रांसपोर्ट के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, मेन वाटर ट्रांसपोर्टिंग एलिमेंट्स हैं, लेकिन वेसल को अगर आप देखोगे तो इसकी एंड वॉल्स परफोरेटेड होती हैं। कई सारे वेसल एलिमेंट्स आपस में मिलके एक कंटिन्यूअस चैनल बनाते हैं अपनी परफोरेटेड यानी होल्स वाली वॉल्स की मदद से। लेकिन हमारे ट्रैकेड्स का अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो उनके टेपरिंग एंड्स होते हैं और उनकी एंड वॉल्स में हमें वेसल्स जैसी परफोरेशंस नहीं मिलेंगी। तो अगर वेसल से इसको कंपेयर करें, जाइलम के बाकी सेल से कंपेयर करें, आप कह सकते हो कि इम्परफोरेट होना यानी इसकी एंड वॉल्स का इंटैक्ट होना इसको उनसे अलग बनाता है। ऑप्शन बी अपना करेक्ट आंसर है। चलो भाई, ट्री ट्रंक की गर्थ में इंक्रीज लाने के लिए कौन सा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू रिस्पॉन्सिबल होता है? तो भाई देखो ग्रोथ दो तरीके से हो सकती है, ये तो हम जानते ही हैं। जब गर्थ में इंक्रीज हो रहा है, जब मोटाई बढ़ रही है, तो ये सेकेंडरी ग्रोथ है, और सेकेंडरी ग्रोथ के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी सेकेंडरी मेरिस्टेम की। इन सेकेंडरी मेरिस्टेम्स को ही हम लेटरल मेरिस्टेम या सिलेंड्रिकल मेरिस्टेम भी कहते हैं। तो यहाँ पर गर्थ इंक्रीज करवाने के लिए, हमारी स्टेम का डायमीटर बढ़वाने के लिए जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू रिस्पॉन्सिबल है वो हो गया हमारा लेटरल मेरिस्टेम, जिसको आप सेकेंडरी मेरिस्टेम या सिलेंड्रिकल मेरिस्टेम भी बोल सकते हो। बस नाम बदल जाने की वजह से कंफ्यूज मत हो जाना, जो दो तीन पर्यायवाची दे रखे हैं उनको ज़रा माइंड में रखना। चलो भाई, इसके बाद जिम्नोस्पर्म को हम सॉफ्ट वुड स्पर्मेटोफाइट क्यों कहते हैं? अब भाई जो वुड वर्ड हम यूज़ करते हैं ये असल में जाइलम के लिए ही करते हैं। वैसे तो हम लकड़ी को वुड कहते हैं कॉमन लैंग्वेज में, लेकिन अगर बॉटनी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, प्लांट की एनाटॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, तो वुड क्या है? जाइलम है। और जिम्नोस्पर्म को हम सॉफ्ट वुड स्पर्मेटोफाइट क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके जाइलम में हमें फाइबर्स नहीं मिलेंगे। जो चार तरह के सेल्स का हमारे Flowering Plants का जाइलम बना होता है, ये सारे डिफरेंट एलिमेंट्स हमारे जिम्नोस्पर्म्स के वैस्कुलर टिश्यूज में हमें नजर नहीं आएंगे, और इसीलिए ऑप्शन डी अपना करेक्ट आंसर हो गया। कंपेनियन सेल किसके साथ क्लोजली एसोसिएटेड होते हैं? अब भाई यहाँ पर कंपेनियन सेल जो है ये हमारे फ्लोएम टिश्यू का हिस्सा है। फ्लोएम के पास जो सीव ट्यूब्स हैं जिनकी मदद से वो शुगर्स की ट्रांसलोकेशन करता है, उनके साथ उनके बगल में कंपेनियन सेल्स जुड़े रहते हैं, क्योंकि सीव ट्यूब के पास अपना न्यूक्लियस नहीं होता, तो उनका सारा काम इस कंपेनियन सेल का न्यूक्लियस संभालता है। तो किसके साथ क्लोजली एसोसिएटेड रहेंगे? हमारे फ्लोएम टिश्यू में सीव एलिमेंट्स के साथ कंपेनियन सेल्स जुड़े रहेंगे, क्लोजली एसोसिएटेड रहेंगे। चलो भाई, इसके बाद कंपेनियन सेल का फंक्शन क्या है? तो भाई हमारा सीव ट्यूब एलिमेंट के पास न्यूक्लियस तो रहा नहीं, अपना कोई काम वो खुद कर नहीं सकता, इसीलिए हमारे सीव एलिमेंट्स में सुक्रोज की लोडिंग करवाना यानी शुगर ट्रांसपोर्ट में मदद करना, ये हमारे कंपेनियन सेल्स का काम है। बल्कि इन जनरल आप यही कह सकते हो कि हमारे सीव एलिमेंट्स के सभी फंक्शंस कंपेनियन सेल ही कंट्रोल करेगा। चलो भाई, इसके बाद इसमें से कौन सी लेटरल मेरिस्टेम नहीं है? अब लेटरल मेरिस्टेम से क्या समझे? लेटरल मेरिस्टेम यानी सेकेंडरी मेरिस्टेम, जो कि सेकेंडरी ग्रोथ करवाएगी, जो कि गर्थ बढ़वाएगी। और जब भी सेकेंडरी मेरिस्टेम की बात करते हैं तो एक बात याद रखना, हम कैम्बियम वर्ड यूज करते हैं। तो जहां पर भी कैम्बियम बोल रहे हैं वो तो लेटरल मेरिस्टेम है ही है, सेकेंडरी मेरिस्टेम के लिए कैम्बियम टर्म यूज की गई है यहाँ पर। फेलोजेन जो हमारी टर्म है ये हम यूज करते हैं अपने कॉर्क कैम्बियम के लिए ही। कॉर्क कैम्बियम को ही टेक्निकल टर्म में फेलोजन कह देते हैं, तो ये भी कैम्बियम हो गया। तो हमारा कौन सा बचा जो सेकेंडरी मेरिस्टेम नहीं है? इंटरकैलरी मेरिस्टेम एक तरह की प्राइमरी मेरिस्टेम हो गई, जिसके बारे में अभी एक मिनट पहले ही हम कह रहे थे कि क्या करता है, ग्रासेस जब डैमेज हो जाती हैं, कोई जानवर उन्हें खा जाता है, तो उसे रिपेयर करने में ये इंटरकैलरी मेरिस्टेम नाम की प्राइमरी मेरिस्टेम हमारे काम आती है। चलो इसके बाद जिम्नोस्पर्म के जाइलम में मेन वाटर कंडक्टिंग एलिमेंट कौन है? अब भाई वैसे अगर हम Flowering Plants की बात करें तो ट्रैकिड्स और वेसल्स दोनों ही काम आते हैं। ट्रैकिड्स और vessels main water transporting element है, लेकिन जिम्नोस्पर्म के पास वेसल्स नहीं होते हैं। वेसल्स सिर्फ Flowering Plants में हमें मिलेंगे, एंजियोस्पर्म्स का ही ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। तो इसीलिए जिम्नोस्पर्म के पास कौन बच गया? एंजियोस्पर्म के पास ट्रैकिड्स और वेसल्स दोनों थे, लेकिन जिम्नोस्पर्म के पास केवल ट्रैकिड्स बच जाते हैं। चलो, transport of food material higher plants में किसकी मदद से होता है? अरे वो कौन सा वैस्कुलर टिश्यू है जो फूड मटेरियल की यानी शुगर्स की ट्रांसलोकेशन करवाता है? क्या नाम है उसका? उसका नाम है फ्लोएम। और इस फ्लोएम टिश्यू में जो शुगर का ट्रांसपोर्ट हो रहा है, इसमें तो तीन चार अलग-अलग तरह के सेल्स हैं, लेकिन शुगर का ट्रांसपोर्ट कराने वाला मेन सेल कौन सा है? ये होते हैं हमारे सीव एलिमेंट। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो गया। आ जाओ, अब शुगर केन के एक ही कलम में डिफरेंट इंटरनोड्स की लेंथ वेरिएबल क्यों होती है? एक ही गन्ने में अलग-अलग लेंथ के इंटरनोड क्यों होते हैं? क्यों होते हैं? क्योंकि ये जो ग्रोथ हुई है, ये जो इसकी लेंथ में इंक्रीज हुई है, इसकी इलोंगेशन हुई है, ये हुई है इंटरकैलरी मेरिस्टेम की वजह से। हमारे एपिकल मेरिस्टेम तो केवल टिप पे होते हैं, लेकिन जो इंटरनोड्स की इलोंगेशन हो रही है उसके लिए इंटरकैलरी मेरिस्टेम रिस्पॉन्सिबल है। और क्योंकि हर एक इंटरकैलरी मेरिस्टेम अपनी एक्टिविटी अपने अपने हिसाब से करेगी, बिल्कुल इक्वल एक्टिविटी तो डिफरेंट मेरिस्टेम्स नहीं कर सकते, इसीलिए इंटरकैलरी मेरिस्टेम को इसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल बोल सकते हो। चलो भाई, वेसल एलिमेंट और सीव ट्यूब एलिमेंट में कॉमन बात क्या है? वेसल एलिमेंट हमारे जाइलम का मेन वाटर ट्रांसपोर्टिंग एलिमेंट हो गया, ट्रैकिड और वेसल यही दोनों मेन होते हैं, और सीव ट्यूब हमारे फ्लोएम टिश्यू का मेन एलिमेंट हो गया। इन दोनों में कॉमन चीज क्या है भाई? अगर अपने ऑप्शंस को देखो तो ई न्यूक्लिएट कंडीशन, यानी दोनों के पास में ही न्यूक्लियस नहीं होता है। हमारे वेसल एलिमेंट तो पूरे खाली होते ही हैं ताकि इनके थ्रू वाटर का एक कंटिन्यूअस चैनल ट्रैवल कर सके, ट्रांसपोर्ट किया जा सके वाटर को। और उसी तरह से मैच्योर सीव ट्यूब में भी, मैच्योर सीव ट्यूब एलिमेंट में भी न्यूक्लियस नहीं होता है, प्रोटोप्लाज्म को लैक करता है, तभी कंपेनियन सेल के साथ इसको क्लोजली एसोसिएटेड रहना पड़ता है। तो दोनों में यही कॉमन बात है कि मैच्योरिटी पे ये न्यूक्लियस लैक करेंगे। चलो इसके बाद रूट की एपिकल मेरिस्टेम कहाँ पे प्रेजेंट होगी? कह रहा है only in radicle, only in tap root, only in adventitious root. ये सारे ही ऑप्शन गलत हैं। प्लांट को अगर ग्रोथ करनी है, अपनी लेंथ बढ़ानी है, प्राइमरी ग्रोथ करनी है, तो उसके लिए सभी तरह की रूट्स में प्राइमरी मेरिस्टेम प्रेजेंट होती है, एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू प्रेजेंट होता है। तो चाहे रूट कैसी भी हो, एडवेंटिशियस रूट है, टैप रूट है, उसके पास एपिकल मेरिस्टेम यानी रूट की टिप पे, रूट के एपेक्स पे जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है वो प्रेजेंट होगा सभी रूट्स में। चलो भाई, क्लोरेनकाइमा कहाँ पे डेवलप होता है? अब क्लोरेनकाइमा जो वर्ड यूज कर रहे हैं, ये एक स्पेशल टाइप का पेरेन्काइमा ही समझ लो। पेरेन्काइमा क्या है? एक सिंपल परमानेंट टिश्यू है, लिविंग सेल्स का बना हुआ, थिन वॉल्ड सेल्स होते हैं, इंटरसेल्यूलर स्पेसेस भी हो सकते हैं। तो जिसमें क्लोरोफिल है, जो ग्रीन है, इस तरह का पेरेन्काइमा क्लोरेनकाइमा कहलाएगा। और दिए गए ऑप्शंस में से अगर आप देखोगे तो मॉस के स्पोर कैप्सूल को आप पाओगे कि ये ग्रीन स्ट्रक्चर होता है, तो इसी में क्लोरेनकाइमा हमें मिलेगा। ऑप्शन सी अपना करेक्ट आंसर है। क्वाइसेंट सेंटर के सेल्स कैसे होते हैं? अब भाई क्वाइसेंट सेंटर क्या है? हमारी जो रूट की टिप है, रूट का एपेक्स है, वहां पर एपिकल मेरिस्टेम है, लेकिन इस एपिकल मेरिस्टेम के सेंटर में कुछ सेल्स का ऐसा ग्रुप होता है जो इनएक्टिव हो जाते हैं। वैसे तो हमारी एपिकल मेरिस्टेम का यही काम है कि लगातार ये नए नए सेल्स प्लांट बॉडी में ऐड करे ताकि प्लांट की जो एक्सिस है उसकी इलोंगेशन हो सके, उसकी हाइट बढ़ सके। लेकिन रूट की एपिकल मेरिस्टेम में एक ऐसा रीजन होता है, कुछ सेल्स का ऐसा ग्रुप होता है जो उतनी तेज़ी से डिवाइड नहीं कर रहे हैं, या तो बहुत स्लोली डिवाइड कर रहे हैं, या हो सकता है कि डिवीजन उन्होंने रोक ही दी हो। तो जो इस तरीके से इनएक्टिव हो गए हैं उन सेल्स को हम क्वाइसेंट सेंटर में मानते हैं। जब बाकी के मेरिस्टेमेटिक सेल्स अपनी एक्टिविटी नहीं कर पा रहे, सपोज डैमेज हो गया, कुछ गड़बड़ हो गई, तब ये क्वाइसेंट सेंटर एक्टिव हो जाता है, वरना ये सेल्स आराम से इनएक्टिव स्टेज में ही रहते हैं। तो कैसे सेल होंगे भाई? <coughs> क्योंकि ये डिवाइड नहीं कर रहे हैं तो इनके पास लाइट साइटोप्लाज्म, छोटे छोटे न्यूक्लियस, इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सारी चीज़ें भी कम डेवलप्ड होंगी क्योंकि इस समय सेल डिवीजन उन्हें करनी ही नहीं है, उन्हें तो इनएक्टिव स्टेज में रहना है, इसीलिए इस तरीके से आराम से वो पड़े हुए हैं लाइट साइटोप्लाज्म और स्मॉल न्यूक्लियस लेके। समझ गए? इसके बाद इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है हमें ये बताना है। कह रहा है कि वेसल मल्टीसेल्यूलर है, उसमें वाइड ल्यूमन होता है, सही बात है। हमारे जाइलम में वेसल वाटर के ट्रांसपोर्ट का काम करता है, वाइड ल्यूमेन नहीं होगा तो वाटर को कैसे कैरी करेगा, और मल्टीसेल्यूलर है। वेसल एलिमेंट्स एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक जब जुड़ जाते हैं तो एक कंटिन्यूअस जाइलम वेसल बनता है। इसके बाद ट्रैकेड मल्टीसेल्यूलर है नैरो ल्यूमेन के साथ। तो अगर ट्रैकेड की बात करो, ट्रैकेड के टेपरिंग एंड्स होते हैं और इसका ल्यूमन जो है ये वेसल्स के कंपैरिजन में नैरो होगा, लेकिन ट्रैकेड मल्टीसेल्यूलर नहीं है। ट्रैकेड के कंटिन्यूअस एक के बाद एक जुड़ने से कोई ट्रैकेड नहीं बनता है, ट्रैकेड एलिमेंट्स इंडिविजुअल नहीं होते हैं, हम एक ही सेल को ट्रैकेड कह रहे हैं, इसीलिए ये स्टेटमेंट हमारी गलत हो गई। फिर लिखा है कि वेसल यूनिसेल्यूलर है, इसीलिए ये बात भी गलत हो गई। ट्रैकेड यूनिसेल्यूलर है, ये बात तो सही है, लेकिन इसका वाइड ल्यूमेन नहीं होता है। तो दिए गए ऑप्शंस में से जाइलम के ट्रैकेड्स और वेसल्स के बारे में ऑप्शन ए अपना सही स्टेटमेंट हो जाएगा। चलो भाई, इसके बाद एक्सिलरी बड और टर्मिनल बड किसकी एक्टिविटी से डिराइव होते हैं? तो भाई हमारी एपिकल मेरिस्टेम जो है वो कहाँ पर प्रेजेंट है? एपेक्स पे प्रेजेंट है, टिप पे प्रेजेंट है, चाहे रूट की हो या शूट की हो।
और जो बड्स बनती हैं, जो एक्सिलरी बड्स बनती हैं, असल में ये कैसे बनती हैं? क्योंकि जब हमारी एपिकल मेरिस्टेम ऊपर की तरफ चली जाती है, एपिकल मेरिस्टेम तो आगे बढ़ जाती है, इलोंगेट हो जाता है हमारा प्लांट, तो एक्सिस के इलोंगेशन के बाद एपिकल मेरिस्टेम तो सिर्फ टिप पे ही प्रेजेंट है, लेकिन उसका कुछ हिस्सा, उसके कुछ लेफ्ट ओवर सेल्स जो रह जाते हैं, लेफ्ट बिहाइंड हो जाते हैं, उन्हीं से ये एक्सिलरी बड और टर्मिनल बड की फॉर्मेशन होगी। तो हमारी एपिकल मेरिस्टेम जो सेल्स लीव बिहाइंड कर गई, पीछे भूल गई, उन्हीं से बड की फॉर्मेशन हो रही है। ऑप्शन सी अपना करेक्ट आंसर है। चलो भाई, वेसल हमें किस में मिलते हैं? वैसे तो वेसल कैरेक्टरिस्टिक फीचर है किसका? एंजियोस्पर्म का। हमारे जिम्नोस्पर्म के जाइलम में वेसल हमें नहीं मिलेंगे, लेकिन फिर भी एक्सेप्शंस हर जगह होते हैं, इसीलिए यहाँ पर दिए गए ऑप्शंस में से हम कह देंगे कि ज़्यादातर एंजियोस्पर्म्स में और कुछ जिम्नोस्पर्म्स में वेसल्स मिल सकते हैं। ठीक है भाई, चलो इसमें से स्क्लेरेट के बारे में कौन सी बात सही नहीं है? अब स्क्लेरेट क्या होता है? हमारे पास तीन तरह के सिंपल परमानेंट टिश्यू है, पेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। तो जो हमारा स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू है ये बना हुआ होता है डेड सेल्स का, हाईली लिग्निफाइड वॉल्स वाला, और दो तरह के सेल्स इसमें होते हैं, जो थोड़े गोल से होते हैं, राउंडेड से होते हैं, उनको अपन स्क्लेरेट्स कह देते हैं, और जो इलोंगेटेड होते हैं, टेपरिंग एंड वाले होते हैं, उनको हम फाइबर कह देते हैं। जो नुकीले से होते हैं वो हमारे स्क्लेरेन्काइमा के फाइबर हो जाते हैं। तो अब देखो ट्रैकेट के बारे में क्या बात ट्रू नहीं है। सबसे पहले इसने लिख दिया कि लिविंग सेल का बना हुआ है, यही स्टेटमेंट हमारी गलत हो गई, क्योंकि स्क्लेरेन्काइमा में तो हमें डेड सेल्स मिलते हैं। बाकी सब बात सही है, नट के शेल्स में, गुआवा के पल्प में, फ्रूट पल्प, इस सब में हमें मिलेगा, स्टोन सेल्स भी कहते हैं, स्क्लेरेन्काइमा को मेकअप करता है, लेकिन लिविंग सेल्स का नहीं बना होता। ये वाली स्टेटमेंट हमारी गलत हो गई। फिर लिखा है कि प्लांट के कौन से सेल टोटीपोटेंसी शो करेंगे। टोटीपोटेंसी का क्या मतलब है? कोई ऐसा सेल जिसको आगे जाके किसी भी तरह का सेल बनने के लिए बोलो, कुछ भी काम करने के लिए बोलो तो वो कर सकता है। तो ऐसा सेल जिसमें कैपेसिटी है आगे जाके डिफ्रेंशिएट होके, मैच्योर होके कुछ भी बनने की, जो आगे जाके कुछ भी बन सकता है, बड़ा होके कुछ भी बन सकता है, जिस तरीके से आप लोग भी हो, इस तरह के सेल को हम टोटीपोटेंट कहते हैं। और हमारे मेरिस्टेम में हमें टोटीपोटेंट सेल मिलेंगे। मेरिस्टेम की वजह से ही तो प्लांट बॉडी में नए नए सेल आ रहे हैं, और ये सेल आगे जाके क्या काम करेगा कुछ तय नहीं है, जो भी ज़रूरत पड़ेगी उस हिसाब से मेरिस्टेम में बनने वाले नए सेल्स अपने स्ट्रक्चर और फंक्शन को स्पेशलाइज कर सकते हैं। तो मेरिस्टेम में टोटीपोटेंसी वाले सेल मिलेंगे। चलो भाई, इसके बाद बॉर्डर्ड पिट हमें किस में मिलते हैं? तो बॉर्डर्ड पिट्स कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं हमारे जाइलम के वेसल्स की वॉल का। बॉर्डर्ड पिट आप समझ लो, एक ऐसा पिट है, एक ऐसा गड्ढा है, एक ऐसा अपर्चर है जिसमें जो डिपोजिशन हो रखी है हमारे सेल वॉल की, उसका कुछ मटेरियल उसके अंदर की तरफ घुस रहा है, तो एक बॉर्डर सा बना रहा है, इसीलिए बॉर्डर्ड पिट हमने उसका नाम रख दिया। और बॉर्डर्ड पिट्स हमारे जाइलम वेसल की वॉल में हमें मिल जाते हैं।
ठीक है भाई, इसके बाद कॉर्क कैम्बियम और वेस्कुलर कैम्बियम को आप क्या कह सकते हो? अब मैंने आपको बोला कि जब भी कैम्बियम वर्ड आ गया तो समझ जाओ कि हम सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की बात कर रहे हैं, जो कि सेकेंडरी ग्रोथ करवाएगा, प्लांट के डायमीटर को बढ़वाएगा, इसकी गर्थ को बढ़वाएगा, इसकी मोटाई को बढ़वाएगा। और इन्हीं सेकेंडरी मेरिस्टेम्स को हम लेटरल मेरिस्टेम और सिलेंड्रिकल मेरिस्टेम के नाम से भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि कैम्बियम वर्ड था तुरंत समझ जाओ सेकेंडरी मेरिस्टेम की बात हो रही है। सेकेंडरी मेरिस्टेम को ही लेटरल मेरिस्टेम भी बोलते हैं, इसीलिए ऑप्शन सी अपना करेक्ट आंसर हो गया। इसके बाद किसकी वजह से सीव ट्यूब फूड की ट्रांसलोकेशन करने के लिए सूटेबल होते हैं? रीजन यही है कि इनका ब्रॉड ल्यूमेन है, इनके अंदर काफ़ी जगह है शुगर्स को कैरी करने के लिए। अगर इनके अंदर जगह ही नहीं होगी, इनके अंदर स्पेस ही नहीं होगा, तो ये ट्रांसपोर्टेशन कैसे करवाएंगे? और परफोरेटेड क्रॉस वॉल्स, इनकी जो परफोरेशन वाली वॉल्स हैं उसी की वजह से हमारे सीव ट्यूब, सीव ट्यूब के जो एलिमेंट्स हैं वो एक के बाद एक, एक के बाद एक जुड़ के कंटिन्यूअस कॉलम बनाते हैं शुगर्स की ट्रांसलोकेशन का, जिस तरीके से हमारे जाइलम के वेसल्स भी करते हैं। तो ब्रॉड ल्यूमन और परफोरेटेड क्रॉस वॉल्स की वजह से शुगर्स की ट्रांसलोकेशन हमारे सीव ट्यूब एलिमेंट्स कर पा रहे हैं। चलो भाई, कौन से फंक्शन के लिए डेथ ऑफ प्रोटोप्लाज्म जरूरी है? तो भाई हमारे जाइलम के जो सेल्स होते हैं, जाइलम के जो एलिमेंट्स वाटर का ट्रांसपोर्ट करवाने में हेल्प कर रहे हैं, इनमें प्रोटोप्लाज्म नहीं हो सकता। ये डेड सेल्स होते हैं, ये मैच्योरिटी पे अपने प्रोटोप्लाज्म को लूज कर चुके होते हैं, क्योंकि वाटर का कंटिन्यूअस कॉलम अगर हमें कैरी करना है, ट्रांसपोर्टेशन करनी है, तो उसके लिए लिविंग सेल हमारे काम नहीं आ सकता। हालांकि फूड की ट्रांसलोकेशन के लिए, शुगर की ट्रांसलोकेशन के लिए हमारे जो सीव ट्यूब एलिमेंट्स बने हुए हैं वो अपने प्रोटोप्लाज्म को तो लूज कर देते हैं, लेकिन फिर भी डेड होना ज़रूरी नहीं है, डेथ ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पर ट्रांसपोर्ट ऑफ सैप, सैप यानी वाटर और मिनरल्स, जो भी हमारे फ्लूइड ट्रांसपोर्ट हो रहा है प्लांट की बॉडी में, उसके लिए सेल की डेथ ज़रूरी है, क्योंकि जाइलम के जो भी एलिमेंट्स, अ, वाटर की ट्रांसलोकेशन में इन्वॉल्व हैं वो डेड होते हैं। चलो भाई, इसके बाद ग्रास की लीफ में, ग्रास जब भी वर्ड आए भाई तो तुरंत समझ जाओ कि मोनोकॉट की बात हो रही है। तो मोनोकॉट की लीफ या आइसोबाइलेटरल लीफ जो होती है उसमें आप क्या देखते हो कि स्टोमेटा के गार्ड सेल्स कैसे शेप के होते हैं? भाई वैसे तो स्टोमेटा को की जो पोर है उसकी ओपनिंग और क्लोजिंग को रेगुलेट करने वाले उसके पास जो दो गार्ड सेल्स होते हैं वो बीन शेप्ड होते हैं, लेकिन मोनोकॉट में या ग्रासेस में अगर आप उसे ऑब्जर्व करोगे तो ये गार्ड सेल डम्बल शेप के होंगे और इसीलिए ग्रासेस के लिए ऑप्शन ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, वरना किडनी शेप्ड या बीन शेप्ड ही जनरली हम गार्ड सेल्स को बोलते हैं। इसके बाद गार्ड सेल को सराउंड करने वाले स्पेशलाइज्ड एपिडर्मल सेल क्या हैं? कुछ सेल्स जो हमारे स्टोमेटल अपर्चर के आसपास हैं, इनमें से ये स्पेशलाइज हो जाते हैं, स्टोमेटल अपर्चर का ही हिस्सा बन जाते हैं, स्टोमेटल अपरेटस का ही हिस्सा बन जाते हैं और इन्हें हम सब्सिडरी सेल्स बोल सकते हैं। चलो भाई, मोनोकॉट के वैस्कुलर बंडल को हम क्लोज्ड क्यों कहते हैं? वैस्कुलर बंडल ओपन और क्लोज्ड किस बेसिस पे होता है? ओपन का मतलब है कि यहाँ पे सेकेंडरी ग्रोथ हो सकती है। सेकेंडरी ग्रोथ हो सकती है क्यों? क्योंकि वहाँ पर कैम्बियम प्रेजेंट है। हमारे वैस्कुलर बंडल्स के बीच में, जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम है, हमारा सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है जो सेकेंडरी ग्रोथ करवाएगा। लेकिन अगर हम बोल रहे हैं कि वैस्कुलर बंडल्स क्लोज्ड हैं, मतलब यहाँ जाइलम और फ्लोएम के बीच में कोई भी कैम्बियम नहीं है, और कैम्बियम नहीं है तो सेकेंडरी ग्रोथ भी नहीं हो पाएगी। इसीलिए मोनोकॉट के वैस्कुलर बंडल को क्लोज क्यों कहा? क्योंकि यहाँ पे कैम्बियम एब्सेंट होता है और यही रीजन है कि हमारे मोनोकॉट्स में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं हो पाएगी। चलो भाई, इसके बाद स्टोमेटल अपरेटस के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दिए। कह रहा है कि गार्ड सेल के पास क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया होंगे। फिर कह रहा है कि गार्ड सेल के पास हमेशा सब्सिडरी सेल होंगे। स्टोमेटा गैशियस एक्सचेंज में इन्वॉल्व होते हैं और गार्ड सेल की इनर वॉल थिक होती है। तो भाई देखो, गार्ड सेल क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया तो पोजेस करेगा क्योंकि एक लिविंग सेल है, ये तो सही बात है, लेकिन हमेशा ही सब्सिडरी सेल हमारे गार्ड सेल के आसपास हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। कभी-कभी हम देखते हैं कि हमारे गार्ड सेल के आसपास के कुछ सेल, हमारे स्टोमेटा के आसपास के कुछ सेल स्पेशलाइज्ड हो गए और वहाँ पे सब्सिडरी सेल्स वो कहलाएंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर एक स्टोमेटल अपरेटस के पास अपने सब्सिडरी सेल्स हो ही हों। इसीलिए ये स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट हो जाती है। बाकी स्टोमेटा का काम गैशियस एक्सचेंज है, ये भी सही बात है, और हमारे गार्ड सेल की इनर वॉल थिक होती है, इसी की वजह से स्टोमेटा की ओपनिंग और क्लोजिंग को वो रेगुलेट कर पाता है, ये बात भी सही है। चलो, इसके बाद क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल में क्या नहीं होता है? कैम्बियम नहीं होता है, इसीलिए हम उसको क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल कहते हैं, क्योंकि सेकेंडरी ग्रोथ का रास्ता यहाँ पर रुक चुका है। कैम्बियम के बिना, सेकेंडरी मेरिस्टेम के बिना कोई सेकेंडरी ग्रोथ नहीं हो सकती। आ जाओ, इसके बाद ग्राउंड टिश्यू में क्या-क्या इंक्लूड करेंगे? भाई हमारी प्लांट बॉडी में तीन तरह के टिश्यू सिस्टम होते हैं। एक हमारा एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम, एक हमारा वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम। तो एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम तो पूरी ही प्लांट बॉडी के ऊपर एक कवरिंग बनाता है। वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम में जाइलम एंड फ्लोएम होते हैं जो सब्सटेंसेस की ट्रांसलोकेशन में इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम और वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम को छोड़ के बाकी जो भी सामान प्लांट के बॉडी के अंदर भरा हुआ है, इस सबको हम ग्राउंड टिश्यू सिस्टम में डाल देते हैं। तो क्या बोलोगे ग्राउंड टिश्यू सिस्टम में? All tissues except epidermis and vascular bundles. Option B अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो स्टोमेटा के डिफरेंट पार्ट्स को लेबल किया हुआ है। तो सबसे पहले सी क्या है? हमारे स्टोमेटा की ओपनिंग।
तो ये तो हमारा स्टोमेटल अपर्चर हो गया। इसके बाद डी है हमारा गार्ड सेल, बी हमारा सब्सिडरी सेल और ए हमारे एपिडर्मिस का नॉर्मल सेल, एक एपिडर्मल सेल हो गया। तो भाई इसके अकॉर्डिंग अगर आइडेंटिफाई करोगे तो दिए गए ऑप्शंस में से अपना करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, जहां पर चारों तरह के ये जो लेबलिंग है इसको करेक्टली आइडेंटिफाई कर रखा है। चलो इसके बाद बार्ले की स्टेम में वैस्कुलर बंडल कैसे होंगे। अब बार्ले बोल रहे हो तो समझ जाओ बात हो रही है मोनोकॉट की। मोनोकॉट की बात हो रही है तो वैस्कुलर बंडल कभी भी ओपन नहीं हो सकता। ओपन है मतलब सेकेंडरी ग्रोथ का रास्ता खुला हुआ है, सेकेंडरी ग्रोथ का रास्ता ओपन है, जैसा कि मोनोकॉट में कभी होता नहीं है। मोनोकॉट में सेकेंडरी ग्रोथ हम देखते नहीं है। तो जहां पर भी ओपन लिखा है वो तो तुरंत अपना आंसर गलत हो गया, ओपन तो होता ही नहीं है। और मोनोकॉट की स्टेम की अगर हम बात करें तो वैस्कुलर बंडल्स रेडियल नहीं होते, बल्कि अगर आप क्रॉस सेक्शन देखोगे तो पूरे में फैले होते हैं, स्कैटर्ड होते हैं। स्कैटर्ड वैस्कुलर बंडल हमारी मोनोकॉट स्टेम का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। तो क्लोज्ड है क्योंकि कैम्बियम एब्सेंट है, सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होनी, और स्कैटर्ड है क्योंकि पूरे में फैले हुए हैं, किसी एक पर्टिकुलर रेडियस पे प्रेजेंट नहीं है। तो बार्ले की स्टेम यानी मोनोकॉट स्टेम के क्रॉस सेक्शन में हम कैसे वैस्कुलर बंडल देखेंगे? क्लोज्ड और स्कैटर्ड, ठीक है। इसके बाद बायकोलेटरल वैस्कुलर बंडल का क्या मतलब है? अब भाई ज़्यादातर तो हम ये देखते हैं हमारे वैस्कुलर बंडल में कि अंदर की तरफ जाइलम है, बाहर की तरफ फ्लोएम है, इसी तरह से वैस्कुलर बंडल्स लोकेटेड हैं। लेकिन बायकोलेटरल वैस्कुलर बंडल वो है जहां पर हमारा जाइलम फ्लोएम के बीच में घुसा हुआ है और जाइलम को दोनों तरफ से फ्लोएम ने सराउंड कर रखा है। तो इस तरह के वैस्कुलर बंडल को बायकोलेटरल हम बोलते हैं। इसके बाद भाई देखो क्या बोल रहा है, हमने एक प्लांट का क्रॉस सेक्शन लिया तो हमें ये चीज़ें देखने को मिली। पहले बात तो large number of scattered vascular bundle, इसके बाद large parenchymatous ground tissue, conjoint और क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल्स और फ्लोएम पेरेन्काइमा एब्सेंट था। तो भाई थोड़ी देर पहले ही हम ये बोल रहे थे कि स्कैटर्ड वैस्कुलर बंडल किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। इस तरह के वैस्कुलर बंडल्स हमें मोनोकॉट की स्टेम में मिलेंगे। बार्ले के एग्जाम्पल को देखें, पिछले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था। तो scattered vascular bundles, conjoint and closed vascular bundles, large conspicuous ground tissue और फ्लोएम पेरेन्काइमा की एब्सेंस, ये सारी चीजें मोनोकॉट की स्टेम के बारे में इंडिकेट कर रही हैं। तो ऑप्शन ए अपना सही आंसर हो जाएगा। चलो भाई, अब हमसे कह रहा है कि ग्रास की लीफ अंदर की तरफ मुड़ जाती है, कर्ल इनवर्ड्स हो जाती है जब वेदर ड्राई होता है, जब पानी की अवेलेबिलिटी कम होती है। तो इसका रीज़न क्या है? तो ग्रास की लीफ यानी हमारी जो मोनोकॉट लीफ है उसके पास होते हैं कुछ बुलिफॉर्म सेल्स और जब भी पानी की कमी होगी, जब भी वाटर स्ट्रेस होगा, तो हमारे बुलिफॉर्म सेल्स पिचक जाते हैं, पिचक जाते हैं यानी फ्लैसिड हो जाते हैं। और इनके फ्लैसिड हो जाने की वजह से लीफ भी अंदर की तरफ मुड़ जाती है वाटर को कंजर्व करने के लिए, वाटर लॉस को प्रिजर्व, अ, प्रिवेंट करने के लिए। तो इसी तरीके से हम देखेंगे कि जब पानी अच्छे अमाउंट में प्रेजेंट होगा, जब कोई स्ट्रेस नहीं है वाटर का, तो उस समय बुलिफॉर्म सेल हमारा फुल हो जाता है, पूरा फूल जाता है, टर्जिड हो जाता है, जिसकी वजह से लीफ का सरफेस भी एक्सपोज हो जाता है, क्योंकि अब पानी बचाने की ज़रूरत नहीं है। तो बुलिफॉर्म सेल क्या है? हमारी मोनोकॉट लीव्स में मिलने वाला एक लार्ज एम्प्टी कलरलेस सेल है, जो इसी तरीके से वाटर कंजर्व करने के लिए पानी की कमी में लीफ को अंदर की तरफ मोड़ देता है और जब पानी खूब होता है तो उसके सरफेस को एक्सपोज कर देता है, उसको फैला देता है। तो रीजन क्या हुआ भाई लीफ के कर्ल होने का? बुलिफॉर्म सेल का फ्लैसिड हो जाना यानी पिचक जाना वाटर स्ट्रेस की वजह से। चलो इसके बाद डाइकॉट रूट में वैस्कुलर कैम्बियम कहाँ से ओरिजिनेट होता है? तो अगर हम डाइकॉट रूट की, अ, सेकेंडरी ग्रोथ की बात करें तो ये वैस्कुलर कैम्बियम जो सेकेंडरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये कंप्लीटली सेकेंडरी होगा ओरिजिन में, कंप्लीटली सेकेंडरी होगा। और कहाँ से ये अराइज होगा? अब वैस्कुलर कैम्बियम की बात कर रहे हैं, मतलब हमारे वैस्कुलर बंडल्स के बीच में होना चाहिए, जाइलम और फ्लोएम के ही बीच में होना चाहिए। तो फ्लोएम बंडल के नीचे और प्रोटोजाइलम के ऊपर हमें ये जो स्पेस मिलता है, ये जो रीजन मिलता है, इसी में से ही हमारे डाइकॉट रूट में वैस्कुलर कैम्बियम डिफरेंशिएट हो जाता है, जो कि फिर रूट की सेकेंडरी ग्रोथ करवाएगा, दोनों तरफ नए नए सेल्स ऐड करके, इनर साइड पे भी और आउटर साइड पे भी। चलो भाई, इसके बाद कैस्पेरियन स्ट्रिप कहाँ पे अकर होती है? अब कैस्पेरियन स्ट्रिप का क्वेश्चन बार-बार आता है, रिपीटेडली आपको सेम क्वेश्चन करवाने का मतलब नहीं है, लेकिन ये बात समझ लो कि कैस्पेरियन स्ट्रिप काफ़ी एक हॉट टॉपिक है और इसका क्वेश्चन रिपीटेडली पूछा जाता है और वही दो तीन बातें लौट फिर के पूछी जाती हैं, तो इसको अच्छे से याद रखना। कैस्पेरियन स्ट्रिप क्या है? हम देखते हैं कि हमारे रूट में एक वाटर इम्परमिएबल मटीरियल होता है, वाटर इम्परमिएबल वैक्सी मटेरियल, जिसका नाम है सुबेरिन। तो हमारा जो कॉर्टेक्स है उसकी इनर मोस्ट लेयर को एंडोडर्मिस हम बोलते हैं, और इस एंडोडर्मिस के सेल्स में इस सुबेरिन नाम के सब्सटेंस की डिपोजिशन होती है, इसी को हम कैस्पेरियन स्ट्रिप कहते हैं। एंडोडर्मिस के सेल्स की वॉल्स में सुबेरिन की डिपोजिशन की वजह से कैस्पेरियन स्ट्रिप बन जाती है, जो कि वाटर को इस लेवल से, इस पॉइंट से अंदर जाने से रोक देती है, क्योंकि वाटर इम्परमिएबल मटेरियल है। तो हमारी एंडोडर्मिस में कैस्पेरियन स्ट्रिप्स प्रेजेंट होती हैं, सुबेरिन की डिपोजिशन की वजह से ये बनती हैं। ये दो तीन बातें याद रखना और इससे क्वेश्चन बहुत बार आता है। तो चलो भाई, यहाँ पे तो ऑप्शन डी अपना करेक्ट आंसर हो गया।
इसके बाद रूट हेयर कहाँ से डेवलप होते हैं? अगर आप मॉर्फोलॉजी वाला चैप्टर याद करोगे तो डिफरेंट रीजन्स ऑफ रूट हमने पढ़ रखा है, तो उसमें सबसे पहले तो रूट कैप आती है, फिर रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी आता है, फिर रीजन ऑफ इलोंगेशन आता है, फिर रीजन ऑफ मैच्योरेशन आता है। और आप उसमें देखोगे, डायग्राम में ऑब्जर्व करोगे कि जो रीजन ऑफ मैच्योरेशन है, रूट हेयर खाली उसी में से अराइज हो रहे हैं, उसी में से निकल के आ रहे हैं। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी कॉमन है कि रूट हेयर हमारे रूट के कौन से रीजन में से डेवलप होंगे, तो रीजन ऑफ मैच्योरेशन में से अराइज होते हैं। ऑप्शन डी अपना सही आंसर है। इस वाली बात को याद रखना क्योंकि ये पूछी जा सकती है। इसके बाद कॉर्टेक्स किसके बीच का रीजन है? तो वही सबसे बाहर एपिडर्मिस होता है, फिर कॉर्टेक्स होता है। तो आप कह सकते हो कि एपिडर्मिस और स्टेल के बीच का जो भी रीजन है उसको हम कॉर्टेक्स कह रहे हैं। क्यों? स्टेल क्या है? जो भी हमारे एंडोडर्मिस लेयर की इनर साइड पे है, इनर टू एंडोडर्मिस, इस सबको आप स्टेल कह दोगे। तो एपिडर्मिस थी, फिर हमारा कॉर्टेक्स आया, कॉर्टेक्स की ही इनर लेयर हमारी एंडोडर्मिस है। तो स्टेल क्या है? जो भी एंडोडर्मिस के अंदर है वो स्टेल है, इसीलिए कॉर्टेक्स हमने कह दिया एपिडर्मिस और स्टेल के बीच में प्रेजेंट होता है, इनके बीच का रीजन है। चलो भाई, इसके बाद मोनोकॉट रूट का कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है? मोनोकॉट रूट में आप देखोगे कि एक तो कैम्बियम आपको नहीं मिलेगा, सेकेंडरी ग्रोथ तो मोनोकॉट्स में होती ही नहीं है, चाहे रूट की बात करो चाहे स्टेम की बात करो, सेकेंडरी ग्रोथ तो यहाँ पर प्रेजेंट होगी नहीं, इसीलिए पहला ही आंसर अपना करेक्ट हो जाता है। कैम्बियम एब्सेंट होता है, वैस्कुलर बंडल्स क्लोज्ड होते हैं और बिना कैम्बियम का वैस्कुलेचर यहाँ पर हमें मिलेगा। चाहे हम रूट बोलें चाहे स्टेम बोलें, सेकेंडरी ग्रोथ मोनोकॉट में मिलती ही नहीं है। ये बात हमेशा माइंड में रखना इस चैप्टर में। चलो भाई, आपको डाइकॉट स्टेम और रूट का एक पुराना पीस दिया है, तो इन दोनों को डिस्टिंग्विश करने के लिए आप कौन सा कैरेक्टरिस्टिक यूज कर सकते हो? तो भाई अगर हम अपने जाइलम की बात करें तो उसको दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। जो पहले बना हुआ जाइलम है ये प्रोटोजाइलम हो गया, और जो बाद में बना है ये मेटाजाइलम हो गया। तो हमारी रूट और शूट में इनका अरेंजमेंट अलग-अलग होता है, इनकी लोकेशन अलग-अलग होती है। अगर आप रूट को देखोगे तो हमारा प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ होगा, मेटाजाइलम अंदर की तरफ होगा, और इसे आप कह सकते हो एक्सार्च जाइलम, ठीक है, एक्सार्च कंडीशन। जबकि हमारी शूट में इसका उल्टा होगा। स्टेम में क्या देखोगे कि हमारा प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ है, मेटाजाइलम बाहर की तरफ है, और इसे आप बोलते हो एंडार्च कंडीशन। तो भाई प्रोटोजाइलम की पोजीशन के बेसिस पे ही हमें पता लग जाएगा कि हम रूट देख रहे हैं या स्टेम देख रहे हैं। अगर हम इसकी एनाटॉमी दिखाई जाए, अगर आपको क्रॉस सेक्शन दिखाया जाए, प्रोटोजाइलम अगर बाहर की साइड है यानी एक्सार्च कंडीशन है तो समझ लो रूट देख रहे हो, और प्रोटोजाइलम अगर इनर साइड पे है, अंदर की तरफ है, तो इस तरह की एंडार्च कंडीशन हमें मिलेगी हमारी स्टेम में। तो भाई प्रोटोजाइलम की पोजीशन के बेसिस पे आप बता सकते हो कि हम क्रॉस सेक्शन रूट का देख रहे हैं या स्टेम का देख रहे हैं, इन दोनों में डिस्टिंग्विश कर सकते हो। चलो भाई, इसके बाद किसके वैस्कुलर बंडल्स में वाटर कंटेनिंग कैविटी होती है? अब ये वाटर कंटेनिंग कैविटी हमें मिलेगी मोनोकॉट के केस में। मोनोकॉट के वैस्कुलर बंडल्स के साथ इस तरह के, अ, वाटर कंटेनिंग कैविटीज एसोसिएटेड होते हैं। तो देख लो भाई इसमें से मोनोकॉट कौन है? साइकस तो है नहीं, साइकस तो जिम्नोस्पर्म हो गया। सनफ्लावर हमारा डाइकॉट है, पाइनस अगेन जिम्नोस्पर्म है। तो मेज हमारे पास मोनोकॉट का एग्जाम्पल आ जाता है, यही अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। आओ भाई, अगर डाइकॉट रूट से कंपेयर करो तो मोनोकॉट रूट और डाइकॉट रूट में क्या अंतर होगा, मोनोकॉट रूट के पास क्या होगा? तो भाई मोनोकॉट रूट में जाइलम बंडल्स का नंबर, वैस्कुलर बंडल्स का नंबर टोटल ज्यादा होता है। डाइकॉट रूट में दो से चार वैस्कुलर बंडल्स होते हैं, दो से चार बंडल्स होते हैं जाइलम और फ्लोएम के, जबकि हमारे मोनोकॉट रूट के पास पॉली आर्च कंडीशन है, यानी छह से ज्यादा बंडल्स इसके पास प्रेजेंट होते हैं। तो जाइलम बंडल्स मोनोकॉट रूट के पास ज्यादा होंगे, इसी के बेसिस पे डाइकॉट रूट से इसको हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। चलो भाई, पेलिसेड पेरेन्काइमा किसकी लीफ में एब्सेंट होगा? अब हमारी जो डाइकॉट की लीफ होती है, इसके ग्राउंड टिश्यू को, इसके मीसोफिल को आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो दो पार्ट्स में। कुछ इसमें पेलिसेड पेरेन्काइमा होता है, कुछ पेलिसेड सेल्स होते हैं जो इलोंगेटेड होते हैं, वर्टिकल होते हैं, एक दूसरे के पैरेलल अरेंज्ड होते हैं, और कुछ स्पंजी पेरेन्काइमा होता है जिसमें लार्ज इंटरसेल्यूलर स्पेसेस वाले हमारे राउंडेड सेल्स होंगे। लेकिन अगर आप मोनोकॉट लीफ की बात करो तो उसका मीसोफिल डिफरेंशिएटेड नहीं होता है पेलिसेड और स्पंजी पेरेन्काइमा में, नॉट डिफरेंशिएटेड। तो अब यही कह रहा है कि पेलिसेड पेरेन्काइमा किसमें एब्सेंट होगा। अब हमारे डाइकॉट्स में तो भाई हमें पेलिसेड और स्पंजी दो तरह के मेसोफिल टिश्यू मिलेंगे लीफ के अंदर, दो तरह का ग्राउंड टिश्यू का सेल होता है। लेकिन मोनोकॉट में इस तरह की कोई दो कैटेगरी नहीं बनी हुई है, तो जो भी मोनोकॉट है वही अपना सही आंसर हो जाएगा। मस्टर्ड, ग्राम, सोयाबीन ये सारे तो डाइकॉट हैं। सोरगम हमारा मोनोकॉट का एग्जाम्पल है क्योंकि ग्रासेस में इसको हम इंक्लूड करते हैं।
चलो भाई, इसके बाद पूछ रहा है कि एक पुरानी डाइकॉट रूट को अगर आपको डाइकॉट स्टेम से डिस्टिंग्विश करना है तो कैसे डिस्टिंग्विश करोगे? वही एक्सार्च और एंडार्च वाली बात हो गई। पोजीशन ऑफ प्रोटोजाइलम के बेसिस पे हम ये काम कर सकते हैं और ये एक्सार्च और एंडार्च वाला कॉन्सेप्ट भी याद रखना क्योंकि इसमें से भी क्वेश्चन आ जाता है। एक तो कैस्पेरियन स्ट्रिप से काफ़ी आता है और एक ये हमारा एंडार्च एक्सार्च प्रोटोजाइलम का भी आ जाता है। ठीक है, passage cell thin walled cell है, किसमें मिलने वाले? तो भाई हमारे पैसेज सेल एंडोडर्मिस में हमें मिलते हैं। एंडोडर्मिस में दोनों तरह के सेल होते हैं, कुछ थिक वॉल्ड सेल भी होते हैं, कुछ थिन वॉल्ड सेल भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर प्रेजेंट थिन वॉल्ड सेल्स को हम पैसेज सेल कहते हैं क्योंकि ये वाटर को कॉर्टेक्स से पेरिसाइकल में जल्दी जल्दी भेजने में हेल्प करते हैं। जिसकी थिक वॉल होगी उसके थ्रू तो ट्रैवल करना ज़्यादा मुश्किल है, उसके थिक वॉल्ड सेल के अक्रॉस ट्रांसपोर्टेशन भी मुश्किल है, तो ये thin walled cells rapid transport करवाते हैं, एंडोडर्मिस में प्रेजेंट होते हैं। पैसेज सेल हमने इनको नाम दे रखा है। चलो भाई, इसके बाद एक वुडी डाइकॉट ट्री में इसमें से कौन से हिस्से में मेनली प्राइमरी टिश्यू हमें मिलेंगे? प्राइमरी टिश्यू यानी जो यंग प्लांट में पहले से ही प्रेजेंट थे और सेकेंडरी ग्रोथ के दौरान नहीं बने हैं। तो भाई हमारे शूट टिप और रूट टिप पे ये हमें मिलने वाले हैं क्योंकि वैसे भी यहाँ पर कोई पुराने टिश्यू नहीं होते, यहाँ पर तो एपिकल मेरिस्टेम होती है जहाँ लगातार नए नए सेल्स बनते रहते हैं, तो इसीलिए कोई भी सेकेंडरी ग्रोथ की एक्टिविटी यहाँ पर हो नहीं रही हमारे एपिकल मेरिस्टेम में और प्राइमरी टिश्यू ही यहाँ पर ज़्यादातर हमें नजर आएंगे। चलो इसके बाद फोर रेडियल वैस्कुलर बंडल हमें कहाँ पर मिलेंगे? तो भाई हमारे रेडियल वैस्कुलर बंडल जहाँ पर मिल रहे हैं, समझ लो रूट की ही बात हो रही है, तो स्टेम वाला ऑप्शन तो अपना करेक्ट आंसर होगा ही नहीं। स्टेम के वैस्कुलर बंडल ज़्यादातर कॉन्जॉइंट होंगे, लेकिन रूट में भी अब डाइकॉट रूट चूज करें या मोनोकॉट रूट चूज करें, तो एक बात याद करो कि number of vascular bundles monocot और डाइकॉट की रूट में कितना कितना होता था। डाइकॉट के पास कम वैस्कुलर बंडल्स थे, टू टू फोर बंडल्स होते थे, लेकिन हमारे मोनोकॉट रूट के पास large number of vascular bundles थे, छः या छः से ज़्यादा वैस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट होते थे। तो अगर इन्होंने फोर बोल रखा है तो डाइकॉट रूट यहाँ पर अपना करेक्ट आंसर हम मार्क कर देंगे। चलो भाई, इसके बाद वैस्कुलराइजेशन के दौरान क्या होता है? वैस्कुलराइजेशन यानी जब हमारे वैस्कुलर टिश्यूज़ की फॉर्मेशन हो रही है तो उस समय पे प्रोकैम्बियम, प्रोकैम्बियम क्या है ये समझ लो कि हमारे प्राइमरी प्लांट बॉडी का, हमारे यंग प्लांट का वो हिस्सा है जिससे आगे जाके कैम्बियम बनने वाला है, तो इसकी डिफ्रेंसिएशन होती है। फिर प्राइमरी फ्लोएम और जाइलम दोनों साइमल्टेनियसली बनते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई एक पहले बनेगा और कोई एक बाद में बनेगा। तो प्रोकैम्बियम की डिफ्रेंसिएशन हुई और साइमल्टेनियसली दोनों की फॉर्मेशन हुई। ऑप्शन बी यहाँ पर अपना करेक्ट आंसर हो जाता है। चलो भाई, इसके बाद दोबारा सेम क्वेश्चन, कैस्पेरियन स्ट्रिप कहाँ पे मिलती है भाई? एंडोडर्मिस में हमें मिलती है, सुबेरिन नाम के सब्सटेंस की यहाँ पर डिपोजिशन इन सेल वॉल्स में होने की वजह से।
इसके बाद अगर एक प्लांट के पास फ्रूट है, अब फ्रूट है मतलब उसके पास फ्लावर भी होगा, फ्लावर से ही तो आगे जाके फ्रूट की फॉर्मेशन होती है। तो अगर इसके पास फ्रूट है मतलब ये एक फ्लावरिंग प्लांट है, ये एक एंजियोस्पर्म है। उसके बाद क्या बोला, इसके पास वैस्कुलर टिश्यू का एक कॉलम है और एक टैप रूट सिस्टम है। तो फ्लावरिंग प्लांट तो है ही, और टैप रूट सिस्टम से हमें पता लग गया कि ये डाइकॉट है, क्योंकि मोनोकॉट के पास फाइब्रस रूट सिस्टम और हमारे डाइकॉट के पास टैप रूट सिस्टम होता है। तो भाई करेक्ट आंसर अपना क्या हो गया, एंजियोस्पर्म एंड डाइकॉट। इसकी मॉर्फोलॉजी, इसकी एनाटॉमी के बारे में जो इन्फॉर्मेशन दी उससे ये इतना हम पता लगा सकते हैं। चलो इसके बाद फ्लोएम और वुड के बीच में जो थिन वॉल्ड सेल्स की एक लेयर है उसे हम क्या कहते हैं। अब भाई वुड जो टर्म हम यूज़ कर रहे थे, मैंने पहले भी बोला कि जाइलम के लिए ही यूज़ करते हैं। तो जाइलम और फ्लोएम के बीच में भाई हमें क्या मिलता है, थिन वॉल्ड सेल्स की कौन सी लेयर मिलती है, वैस्कुलर कैम्बियम जाइलम और फ्लोएम के बीच में घुसा हुआ होता है, और इसी वैस्कुलर कैम्बियम की रिंग जब कंप्लीट हो जाती है तो उसकी एक्टिविटी से प्लांट की डायमीटर, उसकी स्टेम का रूट का डायमीटर इंक्रीज होता है। तो क्या मिलेगा फ्लोएम और जाइलम के बीच में, वैस्कुलर कैम्बियम मिलने वाला है, क्योंकि डाइकॉट की बात की है और डाइकॉट में तो सेकेंडरी ग्रोथ होती है, कैम्बियम होता है। चलो भाई इसके बाद मोनोकॉट लीफ के बारे में क्या बात कहोगे। मोनोकॉट की अगर आप वेनेशन की बात करो तो पैरेलल टाइप की होती है, यहाँ पे रेटिकुलेट बोला है, ये तो डाइकॉट में मिलती है, ये बात तो गलत हो गई। फिर कह रहा है कि बुलिफॉर्म सेल्स नहीं होते, नहीं भाई बुलिफॉर्म सेल्स भी हमारी मोनोकॉट लीफ का ही कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। मीसोफिल डिफरेंशिएटेड नहीं होता, ये बात करेक्ट है। पेलिसेड और स्पंजी टिश्यूज में डिवाइडेड नहीं होता जैसा कि हमारी डाइकॉट लीफ में होता है, ये हमारी सही बात हो गई। बाकी वेल डिफरेंशिएटेड मीसोफिल ये भी सही नहीं है। तो ऑप्शन सी हम अपनी मोनोकॉट लीफ या अपनी आइसोबाइलेटरल लीफ के लिए बोल देंगे करेक्ट बात है, क्योंकि जिस तरह का हमें पेलिसेड और स्पंजी दो तरह का मीसोफिल सेल, दो तरह का ग्राउंड टिश्यू अपनी डाइकॉट लीफ में मिलता है, ऐसा कोई डिस्टिंग्विश हमने मोनोकॉट लीफ में नहीं कर रखा है। इसके बाद रूट के पेरिसाइकल से क्या बनता है भाई, जो भी लेटरल रूट्स हमारी मेन प्राइमरी रूट में से निकल कर आ रही हैं, इनका ओरिजिन पेरिसाइकल के रीजन में होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हम अपना ऑप्शन बी मार्क कर देंगे। इसके बाद मोनोकॉट की लीफ में हमें क्या मिलता है यार, प्राइमरी मेरिस्टेम की जब बात की थी तो एक तो हमारे पास एपिकल मेरिस्टेम था जो कि हमें रूट और शूट की टिप पे मिलता है, एपेक्स में मिलता है, लेकिन एक था हमारे पास इंटरकैलरी मेरिस्टेम, और यही इंटरकैलरी मेरिस्टेम हमें ग्रासेस में मिलता है जो कि उनके डैमेज्ड पार्ट्स को रिपेयर करने में उनकी हेल्प करता था। तो ग्रासेस जो वर्ड बोला, जब भी ग्रासेस बोला तो तुरंत समझ जाओगे कि मोनोकॉट की बात हो रही है। दोनों टर्म्स को सिनोनिमस ही समझो जब भी बॉटनी पढ़ रहे हो। तो ग्रासेस में हमें मिलता था इंटरकैलरी मेरिस्टेम, मोनोकॉट लीफ के लिए भी यही अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक तरह का प्राइमरी मेरिस्टेम है जो ग्रेजिंग एनिमल्स की वजह से डैमेज जो टिश्यू हो गया है उसको रिपेयर करने में हमारी हेल्प कर देगा। इसके बाद इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें आइडेंटिफाई करना है। पहले लिखा है कि हार्टवुड वाटर को कंडक्ट नहीं करता है, तो जो जाइलम बना हुआ है उसको हम हार्टवुड और सैपवुड में डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। हार्टवुड बिल्कुल ही डेड एलिमेंट्स का बना हुआ है, एक कॉम्पैक्ट मास के फॉर्म में होता है, तो इसीलिए सिर्फ मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना, हमारे प्लांट की स्टेम को स्ट्रॉन्ग बनाना इसका फंक्शन है। असली में ये वाटर कंडक्ट नहीं कर रहा है, जाइलम को जो काम करना चाहिए वो अब नहीं कर रहा है, ये तो सही बात है। सैपवुड वाटर की कंडक्शन करवाती है, ये भी सही बात है। सैपवुड हमारी <coughs> फंक्शनल जाइलम की बनी हुई है जिसमें कंडक्शन हो रही है। सैपवुड इनर मोस्ट है, ये बात हमारी गलत हो गई। कलर में लाइट होती है, ये तो सही बात है, लेकिन इनर साइड पे हमारी हार्टवुड प्रेजेंट होती है, हमारा इनकरेक्ट स्टेटमेंट यही हो गया। बाकी टैनिन, रेजिन, ऑयल, कई तरह के ऑर्गेनिक सब्सटेंस की डिपोजिशन की वजह से हार्टवुड डार्क होती है और माइक्रोब्स और इंसेक्ट्स के अटैक्स के अगेंस्ट काफ़ी रेजिस्टेंट भी होती है। तो डार्क है, हार्ड है और ड्यूरेबल है, रेजिस्टेंट है, ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हमारी हार्टवुड में होते हैं और यही हमें इनर साइड पे मिलती है। सैपवुड को इनर मोस्ट कह रखा है, ये बात गलत हो गई। चलो इसके बाद में ट्री की एनुअल रिंग के बारे में इसमें से कौन सी बात सही नहीं है। पहली ही स्टेटमेंट हमारी गलत हो गई, कह रहा है कि एनुअल रिंग हमें टेम्परेट रीजन के ट्रीज में अच्छे से नहीं दिखेंगी, प्रोमिनेंट नहीं होंगी। यार टेम्परेट रीजन में ही तो जो वेदर कंडीशंस होती हैं, जो क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं, वो काफ़ी चेंज होती रहती हैं, काफ़ी सीजनल चेंजेस होते हैं और इन्हीं एनवायरमेंटल चेंजेस की वजह से हमारे वैस्कुलर कैम्बियम की एक्टिविटी भी अफेक्ट होती है। तो स्प्रिंग में हमारा वैस्कुलर कैम्बियम काफ़ी एक्टिव रहता है, तो अलग तरह के जाइलरी एलिमेंट्स बनाता है, अलग तरह के वुड बनती है, और जब ऑटम में इसकी एक्टिविटी कम हो जाती है तो उस समय पर अलग तरह के वुड की फॉर्मेशन होती है। और इसी तरह की दो टाइप की डिफरेंट वुड बनने की वजह से हमें alternate light and dark rings के फॉर्म में, कॉन्सेंट्रिक रिंग्स के फॉर्म में अपने स्टेम के क्रॉस सेक्शन में ये वुड नज़र आती है। तो ये कह रहा है कि टेम्परेट रीजन की ट्री में प्रोमिनेंट नहीं होगी, ये बात तो गलत हो गई। सीजनल चेंज टेम्परेट रीजन में काफ़ी होता है और उसी की वजह से वैस्कुलर कैम्बियम की एक्टिविटी में भी चेंज आने के कारण एनुअल रिंग्स बन जाते हैं। देखो कह रहा है कि एनुअल रिंग में स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड का कॉम्बिनेशन है, ये भी सही बात है। केम्बियम की differential activity light and dark bands बना देती है, जिसको अर्ली एंड लेट वुड भी हम कह सकते हैं। और क्लाइमेट के वेरिएशन के अकॉर्डिंग केम्बियम की एक्टिविटी भी बदल जाती है, ये बात भी करेक्ट है। एनवायरमेंटल फैक्टर्स केम्बियम की एक्टिविटी को अफेक्ट कर सकते हैं। चलो भाई, डाइकॉट स्टेम में सेकेंडरी जाइलम और फ्लोएम कौन प्रोड्यूस करता है? भाई हमारा जो वैस्कुलर केम्बियम है कहाँ पर था? हमारा अंदर की तरफ था जाइलम, बाहर की तरफ था फ्लोएम, इन दोनों के बीच में था हमारा वैस्कुलर केम्बियम। तो वैस्कुलर केम्बियम ने जब अपनी मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी शुरू की, जब नए नए सेल्स बनाने शुरू किए, तो अंदर की तरफ जो भी सेल्स ये बना रहा था इनर साइड पे, ये सेल्स आगे जाके बन गए सेकेंडरी जाइलम, और जो भी सेल्स बाहर की तरफ इसने बनाए आउटर साइड पे, ये सेल्स आगे जाके बन गए सेकेंडरी फ्लोएम। ये कैसा टू लिख दिया मैंने, चलो ठीक है। तो सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम की फॉर्मेशन कौन कर रहा है? वैस्कुलर केम्बियम कर रहा है। रिस्पेक्टिवली इनर साइड और आउटर साइड पे जो सेल्स वो कट ऑफ कर रहा है उनसे सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम बन जाता है। ठीक है, वैस्कुलर केम्बियम अपना करेक्ट आंसर है। आ जाओ, इसके बाद जिन प्लांट्स में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है उन्हें हम क्या कह सकते हैं? अरे ये बात तो इस चैप्टर की मेन बात है, अगर किसी ने ये चैप्टर बिल्कुल भी नहीं पढ़ा, किसी को बिल्कुल भी नहीं आता, तो ये बात तो मालूम होनी ही चाहिए कि मोनोकॉट में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है। तो ग्रासेस और मोनोकॉट एक ही बात है, इसीलिए ऑप्शन ए हम अपना सही आंसर मार्क कर देंगे। जिम्नोस्पर्म और डाइकॉट सेकेंडरी ग्रोथ शो करता है, मोनोकॉट में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती। इसके बाद वैस्कुलर केम्बियम में से क्या बनता है? अभी अभी हम बोल रहे थे इनर साइड पे सेकेंडरी जाइलम बनता है, आउटर साइड पे सेकेंडरी फ्लोएम बनता है वैस्कुलर केम्बियम की एक्टिविटी के कारण। आ जाओ, इसके बाद इनमें से कौन सा डेड सेल्स का बना हुआ होता है? तो हमारे पास वैस्कुलर केम्बियम के अलावा एक और भी सेकेंडरी मेरिस्टेम होती है, एक और भी लेटरल मेरिस्टेम होती है, जिसको हम कॉर्क केम्बियम कहते हैं। और इस कॉर्क केम्बियम की एक्टिविटी की वजह से भी इनर और आउटर दोनों ही साइड पे नए सेल्स कट ऑफ होते हैं। तो कॉर्क केम्बियम जो आउटर साइड पे सेल्स कट ऑफ कर रहा है, ये आगे जाके कॉर्क बना देते हैं, इसी को हम फेलम कहते हैं। और डेड सेल्स का ये बना हुआ होता है, तो ऑप्शन बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा।
चलो भाई, अब इसमें से हार्टवुड के बारे में कौन सी रॉन्ग स्टेटमेंट है देखते हैं। पहले कह रहा है कि हाईली ड्यूरेबल है, ये तो मैंने बताया ही कि हाईली ड्यूरेबल है, काफ़ी हार्ड है और काफ़ी रेजिस्टेंट है, आसानी से कोई भी माइक्रोब्स इसको अटैक नहीं कर सकते, इसको डिग्रेड नहीं कर सकते और ना ही इसमें कीड़े लगते हैं, इंसेक्ट्स के अगेंस्ट भी रेजिस्टेंट होती है कई सारे ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की डिपोजिशन के कारण। इसके बाद ये वाटर और मिनरल्स की कंडक्शन करती है, ये बात गलत है, इसका काम केवल मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करने का होता है। मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए हमारी हार्टवुड प्रेजेंट होती है और वाटर का कंडक्शन सैपवुड करती है, तो इसीलिए ये वाला पॉइंट हमारा गलत हो गया। बाकी डेड एलिमेंट्स की बनी है, हाईली लिग्निफाइड वॉल्स हैं, ये बात तो सही है ही, और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की डिपोजिशन भी यहाँ पर हमें मिलेगी। चलो इसके बाद हमें प्लांट की एनाटॉमी की कुछ लेयर्स दी हुई हैं जिन्हें हमें आउटर टू इनर साइड यानी बाहर से अंदर की तरफ करेक्ट ऑर्डर में लगाना है। तो देखो भाई, सबसे बाहर तो हमारा कॉर्क होगा, सबसे बाहर हमारा फेलेम होगा, फिर उसके बाद अंदर आओगे तो तुम्हें मिलेगा सेकेंडरी कॉर्टेक्स। यही तो हम बोल रहे थे, अगर हम कॉर्क कैम्बियम की एक्टिविटी की बात करें तो कॉर्क कैम्बियम आउटर साइड पे बनाता है कॉर्क, और जिन सेल्स को ये इनर साइड पे कट ऑफ कर रहा है वो बना देते हैं सेकेंडरी कॉर्टेक्स। तो अगर हम बाहर से अंदर की तरफ आएंगे तो बाहर हमें कॉर्क मिला, कॉर्क के अंदर की साइड पे कॉर्क कैम्बियम होगा और कॉर्क कैम्बियम के अंदर सेकेंडरी कॉर्टेक्स मिलेगा। तो देखो भाई, सबसे पहले हमारा कॉर्क, सबसे पहले फोर आना चाहिए, इसके अंदर आए तो सेकेंडरी कॉर्टेक्स मिला, और अंदर आएंगे तो फ्लोएम मिलेगा, और जाइलम तो फ्लोएम के भी इनर साइड पे होता है, तो वुड यानी जाइलम हमारा लास्ट में आना चाहिए। इस हिसाब से फोर वन थ्री टू अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए करेक्ट ऑर्डर हो गया इन चारों लेयर्स का, या हमारी प्लांट की एनाटॉमी में, प्लांट की बॉडी में मिलने वाले इन चारों टिश्यूज का। सही है। चलो इसके बाद लेंटिसेल किसमें इन्वॉल्व होते हैं? तो भाई लेंटिसेल भी एक ऐसी ही चीज़ है जो कॉर्क कैम्बियम की एक्टिविटी के कारण ही बनी है। किस तरीके से बनी है? हमारा कॉर्क कैम्बियम क्या करता था, देखो इस वाली स्लाइड में, हमारा कॉर्क कैम्बियम बाहर की तरफ जो सेल्स कट ऑफ करता था वो कॉर्क बना देते थे, लेकिन कभी-कभी कॉर्क कैम्बियम बाहर की तरफ कुछ closely arranged cells cut off करता है, जिसकी वजह से एपिडर्मिस रप्चर हो जाती है, और एपिडर्मिस के रप्चर होने की वजह से जो ओपनिंग बनती है इसको हम लेंटिसेल कहते हैं। ये एक लेंस शेप्ड ओपनिंग है जिसके कारण, जिसके हेल्प से हमारे प्लांट बॉडी के इंटरनल टिश्यूज आउटर एनवायरनमेंट के साथ गैसेस का एक्सचेंज कर सकते हैं। तो इसीलिए गैशियस एक्सचेंज लेंटिसेल का फंक्शन है। एपिडर्मिस के रप्चर होने के कारण यह बना है, जब हमारे कॉर्क कैम्बियम ने आउटर साइड पे अपनी एक्टिविटी बढ़ाई और लेंस शेप्ड ओपनिंग ये होती है जिसके थ्रू गैशियस एक्सचेंज हो सकता है। चलो भाई, इसके बाद एज ऑफ ट्री हम कैसे एस्टिमेट कर सकते हैं? नंबर ऑफ एनुअल रिंग्स को देख के।
Concentric light and dark bands बने हुए होते हैं। डिफरेंट सीजन में हमारे वैस्कुलर कैम्बियम के अलग-अलग तरीके से एक्टिविटी करने के कारण स्प्रिंग सीजन में काफ़ी एक्टिव रहता है, काफ़ी सारे एलिमेंट्स बनाता है, वाइड ल्यूमन वाले बनाता है, जबकि हमारे ऑटम सीजन में इसकी एक्टिविटी कम हो जाती है तो लेस नंबर ऑफ एलिमेंट्स बनाता है और वो भी नैरो कैविटीज़ वाले बनाता है। तो इस तरीके से दो तरह की वुड की फॉर्मेशन हो रही है सीजन के बेसिस पे। ये डिसाइड हो रहा है कि कैसी वुड बनेगी और लाइट और डार्क कलर की वो वुड एक के अंदर एक जब कॉन्सेंट्रिक रिंग्स में अरेंज्ड होती जाती है तो अगर हम उस ट्री की ट्रंक का क्रॉस सेक्शन देखेंगे हमें पता लग जाएगा कि कितने सालों से हर सीजन में यही काम चल रहा है। तो एनुअल रिंग्स का नंबर देख के ट्री की एज हम एस्टिमेट कर सकते हैं। इंटरफेसिकुलर कैम्बियम कहाँ से डेवलप होता है? अब भाई हमारे पास जाइलम था और फ्लोएम था। जाइलम और फ्लोएम के बीच में फेसिकुलर कैम्बियम या कह सकते हो इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम था, लेकिन कंप्लीट रिंग नहीं थी। और जब तक रिंग कंप्लीट नहीं होगी, जब तक हमें क्रॉस सेक्शन में पूरा एक गोल कंप्लीट कैम्बियम का रिंग नहीं दिखेगा, तब तक अच्छे तरीके से सेकेंडरी ग्रोथ नहीं हो सकती। इसीलिए हमारे वैस्कुलर बंडल्स के बीच में जो इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम प्रेजेंट है उसको आपस में जोड़ने के लिए, रिंग को कंप्लीट करने के लिए उनके आसपास के जो मेडुलरी रेज के सेल्स होते हैं ये मेरिस्टेमेटिक बन जाते हैं और इंटरफेसिकुलर की कैम्बियम, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम की फॉर्मेशन कर देते हैं, जिसकी वजह से कैम्बियल रिंग कंप्लीट हो जाती है, एक कंप्लीट रिंग बन जाती है। तो यहाँ पे मेडुलरी रेज अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम तो जाइलम और फ्लोएम के बीच में पहले से ही था, कैम्बियम की रिंग को कंप्लीट करने के लिए मेडुलरी रेज ने इंटरफेसिकुलर कैम्बियम भी बना दिया। चलो इसके बाद जो कॉमन बॉटल कॉर्क है वो किसका प्रोडक्ट है? भाई हमारा कॉर्क जो होता है वो कॉर्क कैम्बियम नाम के सेकेंडरी मेरिस्टेम के आउटर साइड पे सेल्स कट ऑफ करने से बनता है और इसी कॉर्क कैम्बियम को फेलोजेन भी हम बोलते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर अपना ऑप्शन बी हो जाता है। कॉर्क कैम्बियम ने कॉर्क को बनाया था और कॉर्क कैम्बियम को ही हम फेलोजेन बोलते हैं, कॉर्क को फेलम बोलते हैं। तो टेक्निकल टर्म अगर देखोगे ऑप्शन बी अपना सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद कॉर्क कैम्बियम, कॉर्क और सेकेंडरी कॉर्टेक्स, तीनों चीजों को कलेक्टिवली क्या बोल सकते हो? हमारा कॉर्क कैम्बियम था, बाहर की तरफ जो सेल्स कट ऑफ कर रहा था वो कॉर्क बना रहे थे, इनर साइड पे जो सेल्स कट ऑफ कर रहा था वो सेकेंडरी कॉर्टेक्स बना रहे थे, और इन तीनों को इकट्ठे कलेक्टिवली हम पेरिडर्म का नाम देते हैं। ऑप्शन सी अपना सही आंसर हो गया। इसके बाद Flowering Plants के वैस्कुलर टिश्यू कहाँ से डेवलप होते हैं? तो भाई अगर आप अपने प्राइमरी टिश्यू की बात करो तो पूरी ही प्लांट बॉडी समझ लो एक ही प्राइमरी टिश्यू की बनी हुई है जिसको हम हिस्टोजन कहते हैं। अब इस हिस्टोजन के भी कई हिस्से होते हैं और प्लेरोम नाम का इसका वो पार्ट है जो कि प्रोकैम्बियम कंटेन करता है। आप समझ लो जिस प्रोकैम्बियम से हमारे जाइलम और फ्लोएम बन रहे हैं, हमारे सारे वैस्कुलर टिश्यू बन रहे हैं, ये प्रोकैम्बियम प्लेरोम का हिस्सा होता है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि फ्लावरिंग प्लांट का वैस्कुलर टिश्यू प्लेरोम से बनेगा, क्योंकि हिस्टोजेन से ही पूरी प्लांट बॉडी बनती है। हिस्टोजेन का वो पार्ट जिसमें हमें प्रोकैम्बियम मिलेगा वो प्लेरोम है, और प्रोकैम्बियम से ही सारे वैस्कुलर टिश्यूज की फॉर्मेशन फाइनली होगी। ऑप्शन डी अपना करेक्ट आंसर हो गया। चलो भाई, अगर हम प्लांट्स की सेकेंडरी ग्रोथ की स्टडी करना चाहते हैं तो इसमें से कौन से प्लांट्स को यूज़ कर सकते हैं? तो भाई कहीं पर भी हमारा कोई मोनोकॉट नहीं होना चाहिए और कोई लोअर प्लांट नहीं होने चाहिए। ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, एल्गी, इस सब में कहाँ से सेकेंडरी ग्रोथ मिलेगी? इनको तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन ही काफ़ी सिंपल होती है। तो देखो यहाँ पे हमारे पास टीक एंड पाइन सही हो गए, क्योंकि जिम्नोस्पर्म लेंगे तो चल जाएगा, लेकिन इसमें इसने फर्न ले ली, इसमें इसने वीट ले लिया और यहाँ पे इसने शुगर केन ले लिया। तो मोनोकॉट और लोअर प्लांट्स तो हमें लेने ही नहीं है, केवल ऑप्शन ए यहाँ पे अपना करेक्ट आंसर हो सकता है। इसके बाद क्या कह रहा है कि एक्स्ट्रा स्टेलर सेकेंडरी ग्रोथ के लिए कौन सी मेरिस्टेम रिस्पॉन्सिबल है? तो अब स्टेल क्या होता था भाई, हमारे एंडोडर्मिस के अंदर की साइड पे जो भी प्रेजेंट है, हमारे एंडोडर्मिस के अंदर जो भी प्रेजेंट है ये स्टेल होता है, और इसी के अंदर हमारा वैस्कुलर कैम्बियम भी आ जाएगा, क्योंकि हमारी एंडोडर्मिस क्या कॉर्टेक्स का हिस्सा है, कॉर्टेक्स की इनर मोस्ट लेयर है, और वैस्कुलर बंडल तो इसी के अंदर होते हैं। तो हमसे पूछ ही रहा है कि एक्स्ट्रा स्टेलर में सेकेंडरी ग्रोथ कौन करवाएगा, यानी स्टेल के बाहर ऐसा कौन है जो सेकेंडरी ग्रोथ करवा सकता है। तो हमें यही बताना है कि हमारे कॉर्टेक्स के बाहर ऐसा कौन है, ऐसा कौन सा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है जो कि सेकेंडरी ग्रोथ में इन्वॉल्व होता है। तो हमारे पास दो तरह के सेकेंडरी मेरिस्टेम थे, एक वैस्कुलर कैम्बियम था, एक कॉर्क कैम्बियम था। अब वैस्कुलर कैम्बियम तो स्टेल के अंदर वाले पार्ट में चला गया, एक्स्ट्रा स्टेलर अगर वो पूछ रहा है यानी आउटर वाले पार्ट का पूछ रहा है तो कॉर्क कैम्बियम हमारा सही आंसर हो जाएगा। इसी को अपन फेलोजन कहते हैं, तो ऑप्शन सी अपना करेक्ट आंसर मार्क कर देंगे। इसके बाद जैसे जैसे ट्री पुराना होता है इसमें से किसकी थिकनेस ज़्यादा बढ़ती है, तो भाई हार्टवुड एक ओल्ड ट्री के सेंट्रल पोर्शन में अपना एक कॉम्पैक्ट मास बनाती चली जाती है, हार्टवुड की ज़्यादा अक्यूमुलेशन होती है, इसलिए ऑप्शन ए हम सही आंसर मार्क कर देंगे। इसके बाद पेरिडर्म को कौन प्रोड्यूस करता है? अब पेरिडर्म हम किसे बोल रहे थे? पेरिडर्म हम तीन चीज़ों को मिला के बोल रहे थे, एक तो हमारा कॉर्क कैम्बियम, इसके बाद कॉर्क कैम्बियम जो कॉर्क बना रहा था आउटर साइड पे, और कॉर्क कैम्बियम ही सेकेंडरी कॉर्टेक्स बना रहा था इनर साइड पे। तो इन तीनों को हमने पेरिडर्म कहा। तो इस पेरिडर्म को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? इस पेरिडर्म को बना रहा है कॉर्क कैम्बियम, और कॉर्क कैम्बियम को ही फेलोजन हम बोलते हैं। इन तीनों ही लेयर्स का अपना टेक्निकल नाम अलग है और ये कॉमन नाम अलग है। तो हमारा कॉर्क कैम्बियम हो जाता है फेलोजन, कॉर्क को हम कहते हैं फेलम, और सेकेंडरी कॉर्टेक्स को फेलोडर्म कहते हैं। तो अगर ये टेक्निकल वाली टर्म आ जाती है तो इसको कंफ्यूज मत करना, मतलब वही है, हमारा कॉर्क कैम्बियम ही फेलोजन होता है, कॉर्क ही फेलम होता है, और सेकेंडरी कॉर्टेक्स को बोलते हैं फेलोडर्म। सभी को कलेक्टिवली इन्हें हम बोलते हैं पेरिडर्म। सही है। चलो इसके बाद वैस्कुलर कैम्बियम क्या प्रोड्यूस करता है? तो वैस्कुलर कैम्बियम अपनी एक्टिविटी से इनर साइड पे सेकेंडरी जाइलम और आउटर साइड पे सेकेंडरी फ्लोएम प्रोड्यूस करेगा, और अपना करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। सेकेंडरी ग्रोथ करवाते हैं कैम्बियम, एक सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, तो जहां पर भी प्राइमरी लिखा है उसे तो ऑलरेडी बाहर कर दो। सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम की फॉर्मेशन वैस्कुलर कैम्बियम की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसी के साथ हमारे पीवाईक्यूज खत्म होते हैं। ज़्यादातर जो क्वेश्चंस आते हैं वो मैंने आपको बता भी दिए और पॉइंट आउट भी कर दिया कि भाई एक तो कैस्पेरियन स्ट्रिप याद रखना, एक एक्सार्च और एंडार्च वाला कॉन्सेप्ट याद रखना। लेकिन फिर भी अगर इनमें से किसी कॉन्सेप्ट का आपको लग रहा है कि काफ़ी स्पीड से हम चल रहे थे, इतने सारे पीवाईक्यूज हमें कवर करने थे, तो ज़्यादा टाइम डिवोट नहीं कर पाए या उस कॉन्सेप्ट में दिक्कत आ रही है, अच्छे से समझ नहीं आ रहा है, तो ज़रूर ये फीडबैक मेरे साथ आप कमेंट्स में शेयर करो और उस पर अलग से एक वीडियो हम आपके लिए लेकर आएंगे ताकि वो कॉन्सेप्ट NEET के एग्जाम से पहले आपका क्लियर हो जाए, जो जाने कितने महीनों और कितने सालों से आप जिसमें कंफ्यूज चल रहे हो। तो चलो भाई अभी के लिए इतना ही। Anatomy of Flowering Plants के PYQs हम अपने कंप्लीट कर लिए हैं, एग्जाम्पलर हम पहले ही कर चुके हैं। तो चलो जय हिंद।